नमस्कार बच्चो आज हम आपको संग्या के बारे में पढ़ाएंगे संग्या क्या होती है या उसके कितने बेद होते हैं सर्वपर्थम संग्या की परिवाशा किसी ब्यक्ति, स्थान, बस्तू, गोण या अवस्था के नाम को संग्या कहते हैं जैसे राम, लड़का, मंदेर हरे द्वार, पुस्तक, सुंदर्ता, आदि तो बच्चो संसार में प्रतियक बस्तू अत्वा ब्यक्ति का कोई ना कोई नाम अवस्य होता है और व्याकरण में नाम को ही संग्या कहते हैं संग्या के तीन भेद होते हैं सर्वपर्थम ब्यक्तिवाचक संग्या, दित्तिये जातिवाचक संग्या और तरतिये बहावाचक संग्या तो सर्वपर्थां व्यक्तिवाचक संग्या जिस शब्द से किसी विशेश व्यक्ति, बस्तु या इस्थान का बोध होता है उसे व्यक्तिवाचक संग्या कहते हैं जैसे इंद्रा गांधी, स्त्रेकृष्ण, ताजमहल मेरट और आगरा आदि दित्तिये जाति वाचक संग्या जिन शब्दों से उस बर्ग या जाति के प्राणियों या बस्तुओं का बोध होता है उन्हें जाति वाचक संग्या कहते हैं जैसे पेड, मेज, बत्तक, पुष्प, नदी, शेर, आदि त्रतिये वावाचक संग्या जिन शब्दों से किसी ब्यक्तिगर या बस्तु के गुण, धर्म, दशा, सो भावावादि का बोध होता है उन्हें वावाचक संग्या कहते हैं जैसे गरीबी, मिठास, सुन्दात्ता, खुशी, कोमलता, वीरता, आदि इस प्रकार बच्चों हमने जाना संग्या किसे कहते हैं या संग्या के कितने भेग होते हैं धन्यवाद